इस वीडियो में जो कुछ भी आपको पढ़ाया जाएगा वो याद ही करवाया जाएगा इसी वीडियो में। देखते जाइए कैसे कैसे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीएस, आप देख रहे हैं Guruji for any Indian exam YouTube channel, जहां पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम पढ़ रहे हैं राजस्थान के उद्योग, जिनके अंदर पहला उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। ये राजस्थान का प्राचीनतम उद्योग है। राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है, question आ गया तो आपको सूती वस्त्र उद्योग करना है, कौन सा करोगे, ये चीजें इनमें मत पढ़। राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है, तो बस इसी को ध्यान में रखना है, इन चीज़ों को मत देखिए आप। ये देखिए राजस्थान का सबसे प्राचीनतम उद्योग कौन सा है, तो वो है सूती वस्त्र उद्योग। पहला question यहाँ से बन गया। चलिए अब आगे देखते हैं। ब्यावर में, ब्यावर अजमेर, ब्यावर के अंदर ही राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र की जो मिल है वो स्थापित की गई थी, इसीलिए ब्यावर को सबसे पहले लिया गया। यहाँ पर पहले लिया तो इसका मतलब आप समझ लीजिए पहली सूती वस्त्र मिल है वो the Krishna mills limited स्थापना कब हुई थी, अठारह सौ उन्नबे में, और किसने की थी, दामोदर दास राठी ने। अब देखिए ऐसा क्या किस कारण हुआ था कि एरिक डिक्सन था जिसने क्या किया, कर मुक्त कपास नीति घोषित कर दी थी एक, मतलब कि कपास पर कोई भी कर नहीं लिया जाएगा उस समय। तभी उसी समय राज्य के अंदर तीन प्रथम तीन सूती वस्त्र की मिलें ब्यावर में स्थापित हुई थी। कहां पर, ब्यावर में ही स्थापित हुई थी। और देखिए पहली है जो मिल है वो the Krishna mills limited है, जिसकी स्थापना अठारह सौ उन्नबे में दामोदर दास राठी ने की थी। ये राज्य की प्रथम सूती वस्त्र मिल है। ये क्या है, दामोदर दास राठी के बारे में मैंने एनसीईआरटी के question पढ़ाए तब मैंने बताया था कि सशस्त्र क्रांति के भामाशाह कौन थे, दामोदर दास राठी थे। इनकी देखिए ब्यावर के अंदर दो अन्य मिलें हैं, जो है एक तो एडवर्ड मिल और दूसरी है महालक्ष्मी मिल। तो इनमें जो एडवर्ड है ये तो अब बंद हो गई है, और ये महालक्ष्मी मिल है जो उन इस महालक्ष्मी मिल है इसकी स्थापना 1925 में हुई थी, ये ध्यान रखना, ये भी ब्यावर में। और ये तीसरी राज्य की तीसरी सूती वस्त्र मिल ये है, दूसरी ये है, पहली दूसरी और तीसरी तीनों ही ब्यावर में है, पहली बात ये ध्यान रखना। चलिए आपने क्या याद किया है इसके अंदर देखिए ब्यावर अजमेर के अंदर तीन सूती वस्त्र के मिले, राजस्थान की प्रथम तीन सूती वस्त्र के मिले वो ब्यावर अजमेर में है। पहली है जो अठारह सौ उन्नबे में दामोदर दास राठी ने इसकी, इसके संस्थापक थे, और फिर दूसरी है वो एडवर्ड मिल्स है, और फिर है महालक्ष्मी मिल्स। चलिए ये हो गया। पाली, पाली के अंदर क्या है, राज्य में सूती वस्त्र उद्योग के कारण सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग के कारण जो सर्वाधिक प्रदूषित नगर है वो कौन सा है, पाली है। याद रखना यहाँ पे पाली है। यहाँ स्थित महाराजा उम्मेद मिल्स लिमिटेड राज्य की सबसे बड़ी सूती वस्त्र की मिल है। सबसे बड़ी सूती वस्त्र की मिल जो यहाँ पर सर्वाधिक उत्पादन होता है सूती वस्त्र का, तो सबसे बड़ी सूती वस्त्र की मिल कहाँ पर है, यह है उम्मेद मिल्स लिमिटेड पाली के अंदर, महाराजा उम्मेद मिल्स लिमिटेड पाली के अंदर है। ठीक है, आगे जो question आपने भीलवाड़ा से संबंधित बनेंगे, भीलवाड़ा से दो तीन चार question बनेंगे। देखिए अब कौन कौन से।
पहला question ये याद रखिए कि सर्वाधिक सूती वस्त्र के मिले कहाँ पर है, सर्वाधिक सूती वस्त्र का उत्पादन कहाँ पर होता है, और किसे राजस्थान का मैनचेस्टर कहते हैं, और किसे 2009 में वस्त्र नगरी कहा गया था। बस ये देखिए, ये इतने question बनते हैं। पहला देखिए, पहला question था कि सर्वाधिक सूती वस्त्र मिले कहाँ पर है, तो ये भीलवाड़ा के अंदर है, कितनी? सात, याद रखना। दूसरा question था कि सर्वाधिक सूती वस्त्र का उत्पादन कहाँ पर होता है, तो वो होता है कहाँ पर? भीलवाड़ा में। और सर्वाधिक सूती वस्त्र का उत्पादन करने वाली मिल कौन सी है, तो वो है महाराजा उम्मेद मिल्स लिमिटेड, ये ध्यान रखना। और कहाँ से राज्य, कौन से जिले में होता है, तो वो भीलवाड़ा में। सूती वस्त्र का उत्पादन सबसे ज्यादा कहाँ होता है? भीलवाड़ा में। इसे राजस्थान का मैनचेस्टर कहते हैं। 2009 में केंद्र सरकार ने भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी का दर्जा दिया था। राज्य का एक एकमात्र है कंप्यूटर एडेड डिजाइन पावरलूम, ये भीलवाड़ा के अंदर है। कंप्यूटर एडेड, कंप्यूटर से संबंधित ये एक डिजाइन पावरलूम बना हुआ है जो भीलवाड़ा के अंदर है। ये था भीलवाड़ा, इसके question थे, मैंने आपको दो बार रिपीट करवाए हैं, अब तो आपको याद हो गए होंगे। बांसवाड़ा, यहाँ राज्य में सर्वाधिक सूती वस्त्र उद्योग की संभावना है। कच्चा माल व जल की उपलब्धता के कारण यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग की सर्वाधिक सूती वस्त्र उद्योग का उत्पादन यहाँ होने की संभावना कहाँ पर है? बांसवाड़ा में, ये ध्यान रखना। question ऐसा भी बन सकता है, अगर करंट के हिसाब से पूछे ना तो ऐसा question बन सकता है। तो हमने ये आज अभी भीलवाड़ा, पाली और ये ब्यावर की जो मिले थे इनके बारे में और इन इनसे संबंधित question देख लिए। अगला जो उद्योग है वो है चीनी उद्योग। वैसे मैं भारत में भी उद्योग पढ़ा रहा हूँ, उसमें भी मैंने सूती वस्त्र उद्योग पढ़ाया है, चीनी भी उद्योग पढ़ा दिया है, ठीक है, दो पार्ट उसके अपलोड कर दिए और इसका भी ये दूसरा पार्ट होगा। तो देखिए अब चीनी उद्योग है, चीनी उद्योग के अंदर देखिए the Mewar sugar mills limited जो भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में है। आपको ये सवाल याद रखने हैं, इसके लास्ट में वीडियो के एक दो मिनट में मैं सारे question पूछूंगा, ये ध्यान रखना। आपने अगर दिमाग नहीं लगाया ना यहाँ पर तो फिर वहां पे आपके गलत होंगे, है ना, गलत नहीं होना चाहिए। अभी मैं थोड़ी देर बाद में आपको ये सारे जो सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, अभी जो भी उद्योग पढ़ लेंगे ना, उनके question हाथों हाथ पूछूंगा आपको। तो देखिए ये भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में है और ये क्या है, राजस्थान की प्रथम चीनी मिल है। ये राजस्थान की प्रथम चीनी मिल है जो निजी क्षेत्र में स्थापित की गई थी और ये है भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में और ये वर्तमान में बंद है। ये चीज छोड़िए, लेकिन ये चीज आपको ध्यान रखना है कहाँ पर है, भोपाल सागर चित्तौड़गढ़, और ये राज्य की प्रथम चीनी मिल है जिसकी स्थापना हुई थी 1932 में। चलिए the Ganganagar sugar mills limited, ये क्या है, ये देखिए भाई, पहली तो हो गई the Mewar sugar mills limited Rajasthan की प्रथम चीनी मिल, और ये है दूसरी चीनी मिल। कौन सी दूसरी चीनी मिल है राजस्थान की? दूसरी चीनी मिल कौन सी है? The Ganganagar sugar mills limited जो श्री गंगानगर में है, जिसकी स्थापना उसकी 1932 में हुई थी। किसकी? मेवाड़ शुगर मिल्स की, तो इसकी उन्नीस सौ सैंतीस में हुई है द गंगानगर शुगर मिल्स की लिमिटेड की। 1956 से सर्वाधिक क्षेत्र में अधिग्रहण यहाँ पर किया गया। क्या सर्वाधिक क्षेत्र में अधिग्रहण किया गया था इस मिल्स के लिए। 1968 में एशिया में पहली बार चुकंदर से चीनी उत्पादन किया गया। क्या भाई उन्नीस सौ अड़सठ में एशिया में चुकंदर से जो चीनी बनाई गई थी ना, उसका उत्पादन सर्वाधिक यहाँ पर हुआ था। कहाँ? एशिया में पहली बार चुकंदर से चीनी का उत्पादन यहाँ पर हुआ था। जो ये सर्वाधिक चुकंदर से चीनी बनती है ना, वो यहाँ पर बनी थी। और ये वर्तमान में चालू है, ये बंद नहीं है। बंद तो वो हो गई कौन सी, याद है आपको? The Mewar sugar mills limited, जिसकी स्थापना कब हुई? 1932 में। कहां पर? भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में। किसकी? The Mewar sugar mills limited की। और ये है the Ganganagar sugar mills limited, जिसकी स्थापना गंगानगर उन्नीस सौ सैंतीस में। ठीक है, ये थी इसके question थे। Keshorai Patan sugar mills limited Bundi, कौन सा? बूंदी, बूंदी याद रखना, Keshorai Patan sugar mills limited Bundi 1965 में। तो अभी देखिए वो सबसे पहली जो मिल थी उसकी 1932 में, फिर दूसरी थी वो थी उन्नीस सौ सैंतीस में, अब ये तीसरी आ गई है तो इसकी 1965 में। ये राजस्थान की तीसरी चीनी मिल है। कौन सी? तीसरी। ये सहकारी क्षेत्र में, सरकारी क्षेत्र में, और ये वर्तमान में बंद है, ये भी बंद है। मतलब कि पहली और तीसरी बंद है, दूसरी चालू। दूसरी कौन सी? Shri Ganganagar, the Ganganagar sugar mills limited. Udaipur sugar mills limited, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई, निजी क्षेत्र में, ये वर्तमान में बंद है। ठीक है, ये तो इतना ही ध्यान रखना ना, उदयपुर से उदयपुर नाम याद रखें बस, जो तीन मैंने बताई वो याद रखना। अब आता है अपना कांच उद्योग। कौन सा कांच उद्योग के बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो देखिए इसके अंदर सबसे पहली चीज है the high precision glass factory Dholpur के अंदर। कहां पर है? धौलपुर के अंदर है। The high precision glass factory कहां पर स्थापित की गई? ये धौलपुर के अंदर 1968 में। ये गंग, गंगानगर शुगर मिल्स के अधीन शराब की बोतलें बनाई जाती है। किसके? जो गंगानगर शुगर मिल्स लिमिटेड है ना, उसके अधीन, मतलब उसी की उसी की कंपनी है जिसके द्वारा ये शराब की बोतलें यहाँ पर बनाई जाती है। question यहाँ से आएगा कि शराब की बोतलें निम्न में से किस स्थान पर, कहाँ पर बनती है? तो the high precision glass factory कहाँ पर है? धौलपुर में। किसके अधीन है? तो गंगानगर शुगर मिल्स लिमिटेड। बस ये बात ध्यान रखना। और इसके अंदर ये एक सार्वजनिक क्षेत्र की है ना, ये किसकी? सार्वजनिक क्षेत्र की है। और देखिए अब देखिए इसके अंदर मैं आपको अगला question है वो द सिमकोर ग्लास फैक्ट्री, ये कहां पर है? कोटा में। द सिमकोर ग्लास फैक्ट्री, देखिए यहाँ पर क्या होता है, सैमसंग टीवी की जो पिक्चर ट्यूब है ना, उसका निर्माण किया जाता है यहाँ पर। मतलब यहाँ पर लिखा टीवी के, मतलब यहाँ पर सैमसंग की जो टीवी है ना, उसके यहाँ पे पिक्चर ट्यूब का निर्माण किया जाता है, यहाँ पे बनाई जाती है उसके पिक्चर ट्यूब। किसकी? सैमसंग या टीवी की समझ लीजिए आप, the Simcor glass factory Kota, ये बात थी। सेंट गोबेन कांच फैक्ट्री, ये कहां पर है? भिवाड़ी अलवर में। ये फ्रांस की कंपनी यहाँ पे इसको स्थापित सहयोग से बनाई गई है। सेंट गोबन कांच फैक्ट्री जो कहां पर है? भिवाड़ी अलवर में है। यहाँ कार के शीशे बनाए जाते हैं, ऑटोमोबाइल ग्लास का उत्पादन किया, किसके? कार के शीशे बनाए जाते हैं यहाँ पर। फ्रांस की सहायता से यहाँ पर स्थापित किया गया सेंट गोबेन कांच फैक्ट्री जो भिवाड़ी अलवर में है।
ठीक है, हमने क्या क्या पढ़ लिया, कांच उद्योग पढ़ा, फिर हमने पढ़ लिया ये चीनी उद्योग, फिर हमने पढ़ लिया ये सूती वस्त्र उद्योग, ये तो हमने पढ़ लिया। अब मैं आपको अभी ये जो सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, ये कांच उद्योग, ये जो पढ़ाया, और मैंने इससे पहले वाले पार्ट के अंदर मैंने पढ़ाया था कुछ केंद्रीय उद्योग, कुछ केंद्रीय बड़ी बड़ी कंपनियां, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड है, वो कहाँ कहाँ पर राजस्थान के अंदर कहाँ पर उनके केंद्र स्थापित किए गए हैं, उनके बारे में मैंने बताया था। अब मैं उनके थोड़े बात आपको मैं question पूछता हूँ, लेकिन मैं जो कंपनियों के नाम पर बताए थे ना वो मैं आपको नहीं पूछूंगा, उससे पहले वाले पार्ट का कुछ नहीं पूछूंगा, आज जो पढ़ाया ना उसी के बारे में आप पूछ रहा हूँ आपको, ठीक है। और देख लीजिए यहाँ पे एक छोटी सी बात है, ये ध्यान रखना कि भाई जो कांच उद्योग में है ना, जो ये कांच मिट्टी या सिलिका सैंड का प्रयोग प्रयुक्त की जाती है ना, और ये कांच का उद्योग ये मुख्यतः पूरी जिलों में ही होता है, और मुख्यतः कहाँ पे होता है, धौलपुर में, है ना, ये ध्यान रखना। ये question था, मैंने बताया नहीं था। चलिए अब मैं आपको question पूछने शुरू करता हूँ, ठीक है। तो पहला question है मेरा कि भाई राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल कौन सी है। मैं हाथों हाथ question बताऊं, आंसर भी बताऊंगा, ठीक है। राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल कौन सी है, नाम बताना है आपको। तो सोचा होगा आपने, द कृष्णा मिल्स लिमिटेड। चलिए अगला question है, वो कब स्थापित की गई थी? अठारह सौ उन्नबे में। चलिए मैं जल्दी जल्दी बोलूंगा थोड़ा, क्योंकि आपको इतना तो याद हो गया होगा शायद अब तो। अब फिर देखिए इसमें से एक राजस्थान में सूती वस्त्र मिले सर्वाधिक भीलवाड़ा में कितनी है? आंसर है सात। ये ये question आपको आने चाहिए, आंसर आने चाहिए ना। मैं वैसे आंसर बता रहा हूँ, नहीं बताने चाहिए। चलिए आगे देखिए, अब चीनी उद्योग से संबंधित पूछ लेता हूँ कि भाई the Mewar sugar mills limited है वो कब और कहां पर स्थापित हुई थी? The Ganganagar sugar mills है वो कहां पर और कब स्थापित हुई थी? Keshoraipatan sugar mills limited वो कब और कहां पर स्थापित हुई थी? इन तीनों क्वेश्चनों के आंसर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने अच्छे तरीके से समझाया था। और ये कांच उद्योग है तो ये तो आपके सामने है। उसके बाद में हम जो पढ़ने वाले हैं ना वो है सीमेंट उद्योग, और फिर हम रसायन उद्योग, ये सारे पढ़ के इसके बाद में एक ही पार्ट बनेगा। और अगर और उसके बाद में मैं आपको जो question आए हुए हैं ना एग्जामों में अपने, तो ये राजस्थान से संबंधित उद्योग से संबंधित जो भी एग्जाम में आए ना उनको मैं एक वीडियो अलग से बनाऊंगा, ठीक है। तो thank you दोस्तों, अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर जरूर करें अपने साथियों के साथ में, ठीक है दोस्तों, thank you.